Good morning friends, exam guru YouTube channel में आपका स्वागत है। मैं प्रदीप। आज के वीडियो हमारी नेशनल एजुकेशन पॉलिसी यानी कि जो नई शिक्षा नीति आई है उसके ऊपर है। इसमें आपको बहुत ही ज़्यादा फैक्ट पता लगेंगे कि इसका क्या असर स्टूडेंट्स पे पड़ेगा और साथ ही साथ में जो अध्यापक बनना चाहते हैं यानी कि टीचर बनना चाहते हैं उनके ऊपर भी इसका क्या असर पड़ेगा, क्या ये नीति उनके लिए अच्छी है या फिर नुकसानदायक। चलिए आइए फिर शुरू करते हैं। जैसे कि आपको पता होगा जो नई एजुकेशन पॉलिसी 2020 आई है, इसको 29 जुलाई 2020 को केंद्र सरकार द्वारा राष्ट्रीय शिक्षा नीति 2020 की मंजूरी दे दी गई है। इसको नरेंद्र मोदी ने ट्वीट करके बताया और साथ ही साथ में जो हमारे एचआरडी मिनिस्टर हैं, कौन एचआरडी मिनिस्टर आपके रमेश पोखरियाल, इन्होंने कॉन्फ्रेंस करके इसकी इन्फॉर्मेशन दी थी। आपको पता होगा ये जो शिक्षा नीति है, ये नई शिक्षा नीति चौंतीस वर्षों बाद चेंजेस हुई है, क्योंकि इससे पहले जो हमारी शिक्षा नीति थी वो 1986 वाली थी, जो अब 1986 की नीति का स्थान ले लेगी। कौन सी नीति? आपकी 2020 जो नीति बनी है, नई शिक्षा नीति। ठीक है, आइए इसके अंदर अब देखिए, ये जो ऐसे कि कुछ पुरानी बातें हम पता लगाते हैं कि हमें शिक्षा से संबंधित क्या है। आपको पता होगा जो हमारा शिक्षा का अधिकार है वो एक संविधान संशोधन जो हुआ था 86 संशोधन, ठीक है, 86 जो संविधान संशोधन हुआ था, कब हुआ था? 2002 के अंतर्गत। उसमें इसमें जो आपके मौलिक अधिकार है, जैसे आपको पता होगा मौलिक अधिकार जो है 35 तक है अनुच्छेद, 12 से 35 अनुच्छेद तक है, तो उसके अंदर 21 ए अनुच्छेद एक जोड़ा गया है, यानी कि छियास एट्टी सिक्स्थ संविधान संशोधन 2002 के द्वारा 21 ए जोड़ा गया है, जिसके अंतर्गत क्या होगा कि प्रत्येक छः साल से चौदह वर्ष यानी कि सिक्स से फोर्टीन ईयर्स तक के जितने भी बालक बालिकाएं हैं उनके लिए शिक्षा को क्या कर दिया गया है, अनिवार्य कर दिया गया है। ठीक है, अनिवार्य शिक्षा कर दी गई है। और कैसी शिक्षा अनिवार्य करी गई है, वो भी आपकी निःशुल्क। तो निःशुल्क शिक्षा अनिवार्य कर दी गई है, मतलब कि जो ये शिक्षा होगी ये फ्री होगी, इसमें किसी प्रकार का कोई पे नहीं करना पड़ेगा, सरकार द्वारा ये पूर्ण रूप से निःशुल्क कराई जाएगी। उसके बाद जो इस अधिकार को व्यवहारिक रूप से देने के लिए संसद में निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा अधिनियम 2009 बनाया गया था, पारित किया गया था और उसके अंतर्गत 1 अप्रैल 2010 से ये लागू हो गया, यानी कि एट से लेकर के जो फोर्थ सिक्स्थ जो आप सिक्स ईयर से लेकर के फोर्टीनथ ईयर तक के जितने भी स्टूडेंट हैं उन सभी को निःशुल्क शिक्षा प्रदान कराई जाएगी, यानी कि फ्री में शिक्षा दी जाएगी, कोई उसके लिए पे कुछ नहीं करना पड़ेगा। ठीक है, चलिए आगे है, इस अधिकार तहत आठवीं तक के विद्यार्थी जो होंगे उनको निःशुल्क प्राथमिक शिक्षा प्रदान कराई जाएगी और साथ ही साथ में जैसे कि आपको पता होगा उन्हें पास भी कर दिया जाएगा, उनका ये बेस तैयार किया जाएगा, ऐसा इस नीति के अंतर्गत बनाया गया था। उसके बाद हम बात करते हैं जो हमारी नई एजुकेशन पॉलिसी आई है, new policy of education, national policy of education क्या है। देखो अब हम कंपैरिजन करते हैं किसमें, 86 और 2020 में। जो आपकी 86 पॉलिसी थी उसके अंदर केंद्र सरकार द्वारा शिक्षा के विकास के लिए जीडीपी का 1.8 percent, it mean only 1.8 percent expense किया जाता था, यानी कि जो सरकार थी केंद्र सरकार, वो अपनी आय का सिर्फ 1.8 परसेंट शिक्षा पर व्यय करती थी। परंतु अब जो नीति बनी है इसके अंतर्गत सरकार जो व्यय पर आई मीन एजुकेशन पर खर्चा करेगी वो 1.8 से बढ़ा करके अब 6 परसेंट कर दिया गया है। ठीक है, यानी कि लगभग फोर पॉइंट, लगभग क्या 4.2 परसेंट इनको बढ़ा दिया गया है। क्योंकि आपको पता हो 1.8 जो परसेंट कुल आय का खर्चा करती थी जीडीपी का, तो उससे क्या होता था, हमारे देश की जो शिक्षा नीति थी वो बेहतर नहीं थी और हमारी देश की शिक्षा नीति कई कंट्री से बहुत ही ज़्यादा पीछे चल रही थी। परंतु इस उद्देश्य से किया गया कि अब हमारी देश की शिक्षा नीति जो है वो भी बाकी जो डेवलप्ड कंट्रियां हैं उनके कंपैरिजन मैच हो सके। ठीक है, इसीलिए वो 4.2 परसेंट बढ़ा कर बढ़ा दिया गया है, 1.8 से ये कर दी गई है कितनी, 6 पॉइंट तक। ठीक है, पहला ये। दूसरा देखिए, 1986 में स्कूल के अंदर जो सेक्शन मॉडल होता था वो क्या होता था, टेन प्लस टू। अगर आपने भी ट्वेल्थ पास कर लिया, ग्रेजुएशन कर लिया, तो आप भी टेन प्लस टू फॉर्मेट के हिसाब से चले थे। ठीक है, आपने कभी इंटरव्यू वगैरह दिया हो, रिज्यूम बनाया हो, तो उसमें भी आपने टेन प्लस टू लिखा होगा। टेन मतलब टेंथ और टू मतलब ट्वेल्थ। ठीक है, परंतु अब ये नीति परिवर्तित हो गई है। नई शिक्षा नीति के अंतर्गत क्या होगा, five plus three plus three plus four, इस मॉडल को अपनाया जाएगा। ठीक है, ये मॉडल है क्या, five plus three plus three four. देखिए जो आपकी पहले होती थी क्या एट्टी नाइनटीन एटी सिक्स वाली नीति के अंतर्गत टेंथ का मतलब था छः से सोलह साल की उम्र के जो बच्चे होते थे उनको फॉर्मल एजुकेशन दी जाती थी, ठीक है, यानी उनको औपचारिक शिक्षा प्रदान कराई जाती थी। उसके बाद वो टेंथ पास होने के बाद उसमें क्या होता था, टेंथ पास होने के बाद उनको इलेवेंथ में जब वो जाते थे तो उन्हें स्ट्रीम लेनी पड़ती थी, है ना। आपको पता होगा इलेवेंथ में आप सबने स्ट्रीम ली थी। कौन सी स्ट्रीम होती है, जैसे कि मेन स्ट्रीम जो आपकी तीन होती है, ठीक है, वो मेन तीन कौन सी होती है, तीन स्ट्रीम में बांटा गया है। पहला आर्ट, फिर कॉमर्स और फिर साइंस, ये तीन होती थी। बाकी वोकेशनल भी होती है पर मेन तीन यही होती है। जो स्ट्रीम होती थी, अगर आप आर्ट के सब्जेक्ट पढ़ना चाहते हो तो आप आर्ट लेते थे, पॉलिटिकल वगैरह, हिस्ट्री, ज्योग्राफी। और अगर आपको अकाउंटेंसी बिजनेस पढ़ना होता था तो आप कॉमर्स लेते थे। और अगर आपको फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायो या मैं पढ़नी होती थी मैथ तो आपको साइंस लेते थे। तो ये सिस्टम था जो हम 1986 की पॉलिसी को यूज़ कर रहे थे अभी तक। पर अब जो नई नीति आई है उसके अंतर्गत क्या होगा, पाँच साल, पाँच साल कौन से पाँच साल, यानी कि तीन से लेकर के आठ उम्र तक के बच्चों को फाउंडेशन कराया जाएगा, यानी कि किताब कॉपी एक तरीके से नहीं जोड़ता है, उनको सिर्फ चीज़ों को पहचानना सिखाया जाएगा, ठीक है, उनको माइंड को डेवलप किया जाएगा थोड़ा सा। उसके बाद क्या होगा, तीन साल जो नौ से ग्यारह होगा वो प्रिपेयरिटी होगी। प्रिपेयरिटी के मतलब उनको प्रिपेयर किया जाएगा चीज़ों के लिए, किस चीज़ के अंदर उनकी नॉलेज ज़्यादा है इस चीज़ को जाना जाएगा। फिर अगले तीन साल बारह से चौदह ये इनके मिडिल होंगे, जो कि मोस्ट इम्पोर्टेंट है। ये किस चीज़ के लिए, जिस चीज़ के अंदर उनकी रुचि होगी उसको उसी के हिसाब से उस स्किल में उन्हें इन्वॉल्व कर दिया जाएगा। साथ ही साथ आपको मैं ये भी बता दूँ अब क्या होगा इस, इसके अंतर्गत मिडिल में अगर कोई बच्चा जैसे आ, इनके अंदर कोडिंग डिकोडिंग भी सिखाई जाएगी कंप्यूटर में। आपको जैसे पता हो गवर्नमेंट स्कूलों में अभी तक कंप्यूटर के ज़्यादा नॉलेज नहीं दी जाती थी, परंतु अब कोडिंग डिकोडिंग ये छोटे स्तर से ही उनको सिखाई जाएगी। साथ ही साथ में अब एक ये भी पॉलिसी है कि स्टूडेंट इंटर्नशिप ले सकता है, ठीक है। इंटर्नशिप मतलब क्या है, कहने का मतलब है कि जो स्टूडेंट है अगर वो चाहता है कि जैसे उसका मान लो उसमें सिविल में ज़्यादा इंटरेस्ट है या उसको ऑटोमेशन में ज़्यादा इंटरेस्ट है, तो वो क्या करेगा इस परीक्षा के, आई I mean mean, ये जो उसका कोर्स होगा ट्वेल्व से फोर्टीन एज जो होगी, इस कक्षा के दौरान भी वो दो महीने, तीन महीने, पाँच महीने का क्या कर सकता है, इंटर्नशिप ले सकता है ऑटोमेशन का कोर्स। उस जिस भी चीज़ में उसको इंटरेस्ट है, जिस स्किल के अंदर, उस स्किल से रिलेटेड वो जा कर के सीख सकता है, ठीक है। इसके लिए गवर्नमेंट हेल्प करेगी।
एजुकेशन चलती रहेगी, उसकी पढ़ाई चलती रहेगी, परंतु साथ ही साथ में उसको इंटर्नशिप भी मिल जाएगी, ठीक है। चलिए, और जो आगे के आपके लास्ट फोर ईयर बचे हैं पंद्रह से एटीन, ये आपका सेकेंडरी को होगा। इसके अंतर्गत क्या होगा, बच्चे को माइंड डेवलप किया जाएगा प्रॉपर, और वो अपनी जो सब्जेक्ट पढ़ना चाहता है, जैसे मैंने आपको बताया था कि टेन प्लस टू में अभी हमने क्या करा था, यहाँ पे टेन प्लस टू में यहाँ आपका क्या था, स्ट्रीम सिस्टम था। अब यहाँ पे क्या होगा आपका, जो ये पंद्रह से एटीन है, इसके अंदर स्ट्रीम सिस्टम को हटा दिया गया है। इट मीन ना तो अब आर्ट है, ना कॉमर्स है और ना ही साइंस है, अब कुछ नहीं है। अब सिर्फ क्या है, एक, आ, ग्रुप सेट बनाया जाएगा, ठीक है। उसमें जो बच-, जो बच्चा जो सब्जेक्ट पढ़ना चाहता है उस सब्जेक्ट को जिस भी सेट के अंदर वो लाई करेगा, बिलोंग करेगा, उसको वो चूज़ कर सकता है। सपोज मान लो एक सेट बनाया जाएगा जिसके अंदर हिस्ट्री होगी, ज्योग्राफी होगी, मैथ होगा, अकाउंटेंसी होगी। एक आपका हो सकता है उसमें साइंस में हिस्ट्री हो, पॉलिटिकल हो, और साइंस के अंदर आपका बायो हो, केमिस्ट्री हो, इंग्लिश हो। तो इस तरीके से कहने का मतलब है कि अब जो ये आपका सेकेंडरी सिस्टम होगा फिफ्टीन से एटीन, इसके अंदर कोई स्ट्रीम नहीं है। जो बच्चे अब पास होंगे टेंथ, तो उनके लिए अब ऐसा नहीं है कि उन्हें आर्ट लेनी पड़ेगी, कॉमर्स लेनी पड़ेगी। उनका जिस सब्जेक्ट में इंटरेस्ट है वो उस सब्जेक्ट को ले सकते हैं। कि जैसे मान लो पॉलिटिकल, अब आ, मैंने ही कॉमर्स ली थी, ठीक है, पर मुझे पॉलिटिकल पढ़ने का भी बहुत ज़्यादा शौक था। तो क्या हुआ, कॉमर्स के अंदर पॉलिटिकल नहीं होती, कॉमर्स के अंदर आपका अकाउंटेंसी और आपका बिजनेस था, ठीक है, मेन सब्जेक्ट। मैथ भी थी, मैथ वगैरह तो साइंस में भी हो जाती है। तो अब मुझे क्या पढ़ना था, मेरे को यही पढ़ना पड़ा कॉमर्स लेकर के, और पॉलिटिकल मैं अपना आराम से घर पे ही पढ़ता था, मतलब मेरे को फॉर्मल एजुकेशन के अंतर्गत नहीं मिल पाई थी स्ट्रीम में। तो अब क्या है, अगर आप अकाउंटेंसी बिजनेस के साथ प्लस पॉलिटिकल पढ़ना चाहते हो तो आपको पॉलिटिकल भी मिल जाएगी, ठीक है। तो ये बेनिफिट हुआ है स्टूडेंट्स के लिए। चलिए आगे क्या है, आगे जो इसकी नीति है कि आठ वर्ष से आठ वर्ष तक की आयु के छात्रों के लिए प्रारंभिक बचपन बाल देखभाल शिक्षा के लिए नई राष्ट्रीय पाठ्यक्रम शैक्षणिक ढांचा एनसीईआरटी तैयार करेगा। इसका मतलब एनसीईआरटी बताएगा, एनसीईआरटी इसका फॉर्मल तैयार करेगा किस चीज़ का, आठ वर्ष तक की आयु के बच्चों के लिए बुक्स वगैरह का, कि उनको टीचिंग में क्या सब्जेक्ट पढ़ाए जाएंगे, उस सब्जेक्ट में कौन सी उनकी बुक होगी, उसके अंदर कैसे सम्स होंगे, ठीक है, ये सबसे रिलेटेड मतलब कि एनसीईआरटी इनको देखेगा। उसके बाद बात करें फिफ्थ क्लास के छात्रों की शिक्षा जो होगी वो किसमें होगी? उनकी मातृभाषा में। ठीक है, मातृभाषा कहने का मतलब है वो चाहे तो अपनी मातृभाषा, स्थानीय भाषा, घरेलू भाषा, किसी भी भाषा में पाँचवीं क्लास तक वो शिक्षा प्राप्त कर सकते हैं। फॉर एग्ज़ाम्पल, जैसे आपको पता हो, अगर आप दिल्ली में पढ़ते हो तो आपको जो पाँचवीं तक की शिक्षा होती थी मोस्टली प्राइवेट स्कूलों में तो इंग्लिश में ही दी जाती है, और आजकल कुछ स्कूल ऐसे भी हैं जिनमें सरकार में, सरकारी स्कूलों में भी इंग्लिश में ही दी जाती है। तो इंग्लिश और हिंदी को ही ज़्यादा प्रेफरेंस दिया जाता था, परंतु अब ऐसा नहीं है। अब क्या होगा, अगर आप बंगाली हैं तो पाँचवीं तक आप बंगाली भाषा में पढ़ सकते हैं, तेलुगु है तो तेलुगु भाषा में पढ़ सकते हैं, और आपको मराठी है, संस्कृत है, जिस भी भाषा में आपको पढ़ना है आप उस भाषा में पाँचवीं क्लास तक शिक्षा ग्रहण कर सकते हैं। ठीक है, उसके बाद छठी क्लास से छात्रों को कंप्यूटर कोडिंग डिकोडिंग सिखाई जाएगी। देखो अभी मैंने बताया था, और साथ ही साथ में इंटर्नशिप की फैसिलिटी भी दी जाएगी। इंटर्नशिप मतलब मैंने जैसे बताया किसी को ऑटोमेशन में बहुत ज़्यादा इंटरेस्ट है तो उसको ऑटोमेशन में इंटर्नशिप लगा देंगे, ठीक है, ताकि वो उसके अंदर बहुत अच्छा स्किल ले सके और फिर आने वाले टाइम में वो उसमें अपने ब्रेन को डेवलप कर सके। बात करें क्लास सिक्स से व्यावसायिक शिक्षा दी जाएगी, जिसके, जिससे कोई भी छात्र यदि पढ़ाई बीच में छोड़ना चाहता है तो सामाजिक जीवन जीने में कठिनाई ना हो। जैसे आपको पता होगा अभी एट्थ तक टेंथ तक हमें एट्थ या टेंथ तक भी जो बच्चा पढ़ लेता है उसके अंदर भी किसी प्रकार का कोई स्किल नहीं आ पाता, स्किल डेवलप नहीं हो पाता, क्योंकि वह एजुकेशन फाउंडेशन एजुकेशन करता रहता है। परंतु अब क्या होगा, अगर वो सिक्स्थ क्लास तक भी पढ़ लेता है या सिक्स सेवन तक भी पढ़ लेता है तो भी उसके इंटरेस्ट के अकॉर्डिंग उसको स्किल सिखा दी जाएगी, ताकि अगर वो किसी फाइनेंशियल इश्यूज़ होने की वजह से या फैमिली में किसी भी रिलेटेड प्रॉब्लम होने की वजह से अपनी पढ़ाई को कंटिन्यू नहीं कर पाता है तो भी वो उस स्किल के बेस पे अपना जीवन यापन कर सके, दैट मीन सर्वाइव कर सके। ओके, तो एक बहुत अच्छी ये योजना है, बहुत अच्छी प्लानिंग, मैं कहूँगा बहुत अच्छा सोच विचार किया गया है इसको ध्यान में रखते हुए कि जो बच्चे बीच में पढ़ाई छोड़ देते थे उनके लिए भी, भी बहुत अच्छा फ़ायदा है। नाइन्थ से ट्वेल्थ के लिए सेमेस्टर सिस्टम को लागू किया जाएगा, यानी कि जैसे आपको पता होगा टेंथ क्लास में और ट्वेल्थ क्लास में जो होते थे वो सिर्फ फाइनल के एग्ज़ाम होते थे, ठीक है, फाइनल टर्म के मार्क्स जुड़ते थे, ना फर्स्ट टर्म के, ना सेकंड टर्म के, ना प्री बोर्ड, सिर्फ बोर्ड का जो फाइनल मार्च में एग्ज़ाम होता था फरवरी मार्च में, उसी के मार्क्स जुड़ते थे या प्रैक्टिकल वगैरह जो होते थे। परंतु अब ऐसा नहीं होगा। अब क्या होगा, इसको सेमेस्टरली कर दिया गया है, छः महीने में होंगे, उसके बाद फिर बारह महीने में एग्ज़ाम होंगे और दोनों की सेम वैल्यू होगी, दोनों को ऐड करके इनके बिहाफ पे फाइनल रिजल्ट तैयार किया जाएगा।
ओके, आई होप आपको समझ में आ रहा होगा। फ्रेंड्स, वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करें। आगे देखिए, साथ ही साथ में क्या है, स्ट्रीम सिस्टम को ख़त्म कर दिया। जैसे मैंने आपको बताया था ना, आर्ट हो या कॉमर्स हो या साइंस हो, ये सिस्टम अब नहीं है, ख़त्म। साइंस आर्ट कॉमर्स कुछ नहीं है ना, वोकेशनल वगैरह। आपको जो सब्जेक्ट पसंद है आप उनको मर्ज करके उस ग्रुप के अकॉर्डिंग सब्जेक्ट ले सकते हैं। ओके, चलिए नेक्स्ट आगे दे रखा है ग्रेजुएशन की बात करें। ग्रेजुएशन कोर्स जो पहले कितने साल के होते थे, तीन साल के होते थे, अब वो तीन के भी होंगे और चार के भी होंगे। ठीक है, अब आप पूछेंगे तीन के और चार के कैसे, यानी कि क्या हो, जैसे आपको पता हो कि आ, पहले होता था अगर आप एक साल करके छोड़ देते हो तो फिर उसकी कोई वैल्यू नहीं होती थी, है ना। एक साल आपने करा, उसके बाद आपने क्या करा, किसी कारणवश मजबूरी में सपोज़ आप स्टडी को कंटिन्यू नहीं कर पाए, तो वो आपकी क्या होती थी, ख़राब हो जाती थी स्टडी। ठीक है, वो उसमें कोई आपको मिलता नहीं था। परंतु अब क्या होगा, जिसमें पहले अब कॉलेज के अंदर पहले साल अगर आप करते हो, उसके बाद किसी कारणवश पढ़ाई छोड़ देते हो तो आपको सर्टिफिकेट मिलेगा। ठीक है, कि आप सर्टिफिकेट मिलेगा कि आप यहाँ पे एक साल स्टडी कर चुके हैं। और अगर आप वहाँ पे दो साल स्पेंड कर लेते हो तो आपको वहाँ पे क्या मिलेगा, डिप्लोमा मिलेगा। डिप्लोमा कि आप यहाँ पे दो साल तक स्टडी कर चुके हो। और अगर आप तीन साल कर लेते हो तो साथ ही साथ आपको क्या होगा, डिग्री मिल जाएगी, जिस भी चीज़ की हो, B A, B com, B S C, जो भी आपकी डिग्री होगी जिस सब्जेक्ट से रिलेटेड, वो आपको डिग्री मिल जाएगी। साथ ही साथ अगर आप कॉलेज में तीन साल के अलावा एक साल और चौथा साल भी उसमें स्पेंड करते हैं तो आपको वो जो फोर्थ ईयर होगा, तीन साल तो आपको एकेडमिक स्टडी हो गई ग्रेजुएशन की, पर अगर आप फोर्थ ईयर भी स्पेंड करते हैं तो वो आपका रिसर्च माना जाएगा और आपको रिसर्च सर्टिफिकेट भी प्रोवाइड किया जाएगा। ठीक है, जैसे अभी आपको पता होगा रिसर्च सर्टिफिकेट्स उनको मिलता है जो पीएचडी कर लेते हैं, रिसर्च करते हैं एमफिल वगैरह के बाद। परंतु अब क्या है, अगर आप चार साल का ग्रेजुएशन करते हो तो आपको उसमें रिसर्च सर्टिफिकेट प्रोवाइड कराया जाएगा। उच्च शिक्षा संस्थान जैसे आईआईटी, ठीक है, इंडियन इंस्टीट्यूट ऑफ टेक्नोलॉजी जो आपका आईआईटी है, उसके अंदर भी अब संस्कृत को बढ़ावा मिलेगा। दैट मीन क्या है कि जो संस्कृत को, जैसे जो बड़े-बड़े इंस्टीट्यूशंस थे उनके अंदर क्या होता था, संस्कृत जैसी लैंग्वेज को प्रेफरेंस नहीं देते थे, परंतु अब ऐसा नहीं है। अब बड़ी-बड़ी जो टेक्निकल फील्ड हैं, आईआईटी सेक्टर हैं, उनके अंदर भी संस्कृत को प्रेफरेंस दिया जाएगा, उनको भी सपोर्ट किया जाएगा। ठीक है, तो फ्रेंड्स आते हैं आगे। देखिए अब जैसे कि नई शिक्षा नीति में जो आपकी मास्टर ऑफ फिलॉसफी होती थी, एमफिल होती थी, उसको समाप्त कर दिया गया है। जैसे कि आपको पता होगा एमफिल जो होती थी वो आपको किसमें काम आती थी, अगर आप पीएचडी करना चाहते थे तो आपको एमफिल करनी होती थी, परंतु अब मास्टर ऑफ फिलॉसफी को समाप्त कर दिया गया है, ख़त्म कर ख़त्म कर दिया गया है, ठीक है। और रीज़न क्या है, क्योंकि जैसे मैंने अभी आपको बताया लास्ट टॉपिक में कि जो आपका चार साल का ग्रेजुएशन होगा उसमें फोर्थ ईयर में आपको वैसे भी रिसर्च की सर्टिफिकेट प्रोवाइड कर दिया जाएगा, तो फिर आपको अब तो एमफिल की ज़रूरत पड़ी नहीं। आगे देखिए, आने वाले पंद्रह वर्षों में कॉलेज और यूनिवर्सिटी के संबंध को समाप्त कर दिया जाएगा, ठीक है। ये भी एक बहुत अहम फैसला है, इससे हमारे देश की शिक्षा नीति जो बहुत ही ज़्यादा डेवलप होगी। अब आप सोचेंगे कि इसके संबंध ब्रेक होने से कैसे डेवलप होंगे, मैं बताता हूँ। देखिए, अभी जो होता है यूनिवर्सिटी जो होती है वो क्या करती है, कॉलेज और यूनिवर्सिटी के बीच में रिलेशन में एग्ज़ाम कंडक्ट कराने में ही रह जाती है, जिसकी वजह से क्या होता है, जो यूनिवर्सिटी का मेन वर्क होता है किसका, रिसर्च का, जो यूनिवर्सिटी का मेन वर्क होता है किस चीज़ का, रिसर्च का, वो नहीं प्रॉपर हो पाता था। परंतु जब इनके बीच का संबंध हट जाएगा, दैट मीन कॉलेज और यूनिवर्सिटी अलग हो जाएंगी, तो फिर क्या होगा, यूनिवर्सिटी पे प्रॉपर टाइम होगा और वो स्टूडेंट को रिसर्च के लिए बहुत ज़्यादा एफर्ट कर सकते हैं, उन पे सपोर्ट कर सकते हैं, टाइम दे सकते हैं, ठीक है। और आपको पता होता है किसी भी कंट्री के एजुकेशन डेवलप करने के लिए रिसर्च ही मोस्ट इम्पोर्टेंट होती है, ठीक है, कि कितनी रिसर्च हुई है साल के अंतर्गत, उस हिसाब से लिस्ट प्रोवाइड कराई जाती है। चलिए आगे आते हैं। अब है यह नए बदलाव कब से लागू हो जाएंगे, ये क्वेश्चन होगा। तो देखिए, जैसे कि आपको पता होगा कोई भी चीज़ इतनी आसानी से लागू नहीं होती है, लागू होती भी है तो उसके लिए बहुत ही ज़्यादा टाइम लग जाता है। सबसे पहले मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि ये जो शिक्षा नीति है अभी ये आ, मोदी जी ने ट्वीट कर दिया है और हमारे एचआरडी मिनिस्टर जो हैं रमेश पोखरियाल, उन्होंने क्या करा है, कॉन्फ्रेंस के थ्रू, वीडियो कॉन्फ्रेंस के थ्रू उन्होंने अनाउंस तो कर दिया, बट अभी इसको जैसे कि आपको पता होगा क्या होती है संसद, संसद में पास कराया जाएगा। संसद में आपकी लोकसभा और राज्यसभा दोनों में पास कराया जाएगा। वो बात अलग है कि हंड्रेड परसेंट पास हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि ये जो है गवर्नमेंट के अथॉरिटी में है, पर फिर भी अभी इसमें टाइम लग जाएगा, इस पूरी सिस्टम को लागू होने में अभी टाइम लग जाएगा, ठीक है। नई शिक्षा नीति इस साल से लागू नहीं हो सकती है। नई शिक्षा नीति को पैटर्न अभी नहीं बदलेगी, बल्कि इक्कीस और बाईस, इक्कीस और बाईस तक नई शिक्षा नीति को शुरू किया जाएगा, यानी कि ये नेक्स्ट ईयर से स्टार्ट हो पाएगी। साथ ही साथ में आपको बता दूं, जो उन्नीस सौ छियासी की शिक्षा नीति है उसको बदलने में लगभग लगभग अंदाज़ा लगाया गया है कि 10 साल यानी कि एक दशक का वक्त लग सकता है, ठीक है। तो यानी कि हमारी जो 1986 की पॉलिसी है, एजुकेशन पॉलिसी, वो पूर्ण रूप से 2030 तक ही ख़त्म हो पाएगी और नई शिक्षा नीति 2030 तक लागू हो पाएगी, ठीक है। अब आप सोचोगे ऐसा क्यों, इसका कारण क्या है? इसका कारण आपको बताता हूँ। देखिए, सबसे पहले आपको जैसे पता हो कि नई शिक्षा नीति में, अब मैं बात करता हूँ, चलो ठीक है, बीएड वालों के लिए। बीएड वालों के लिए क्या है, अब बीएड जो है एक साल, दो साल और तीन साल, ठीक है, एक साल, दो साल और चार साल, सॉरी चार साल के लिए होगी, ठीक है। जैसे जो ट्वेल्थ के बाद बीएड करना चाहते हैं, अगर वो टीचिंग लाइन में जाना चाहते हैं तो उनको चार साल की बीएड करनी पड़ेगी, ये होगी आफ्टर ट्वेल्थ। और अगर आप दो साल की करना चाहते हैं तो ये आपकी होगी आफ्टर ग्रेजुएशन, और एक साल की होगी आपकी किसके बाद, आफ्टर मास्टर, यानी कि आपका जब मास्टर कोर्स हो जाएगा तो उसके बाद आप एक साल की कर सकते हैं, ठीक है। तो आपको बता दें कि इसी वजह से ये पूरा प्रोसेस चलने में अभी टाइम लग जाएगा। और जो कुछ ऐसे कोर्स हैं जो टीचिंग लाइन से संबंधित हैं, ठीक है, जैसे कोर्स, ऐसे कोर्स जो टीचिंग लाइन से संबंधित है, जैसे आपको पता होगा क्या, ठीक है, डी एल एड जो है आपका, ये क्या है, पूर्ण रूप से समाप्त कर दिया गया है, ठीक है। डी एल एड अब पूर्ण रूप से समाप्त हो गया है, D L Ed, B L Ed, ठीक है। अब आपकी जगह इस टीचिंग के लिए क्या हो गया है, बी टी सी को प्रेफरेंस दिया गया है। ये तो बता दिया गया डी एल एड ख़त्म हो गया, बाकी आपका बी टी सी, जैसे कि आपको पता होगा बी बी टी सी हो गया, बी एल एड हो गया, ये भी आपकी जो शिक्षा नीति के अंतर से हटा दिए जाएंगे, ठीक है। और सिर्फ आपका क्या होगा, टीचिंग लाइन में अगर आप आना चाहते हैं तो आपको बी एड करना होगा, ठीक है। तो अब जो बच्चे डी एल एड कर रहे हैं या जिन्होंने फर्स्ट ईयर में एडमिशन ले लिया है, तो या जो ग्रेजुएशन कर चुके हैं जिनके पास अब ऑप्शन ही नहीं है, तो इस हिसाब से क्या है, इन्हें पूरा समाप्त करने में अभी दस साल का टाइम दिया जाएगा, यानी कि पूरा एक दशक लग जाएगा, ठीक है।
चलिए अब कुछ इंपॉर्टेंट जो हमने पढ़े हैं उसके बारे में एक बार रिवाइज कर लेते हैं। सबसे पहला देखिए कि एच आर डी मिनिस्टर कौन है हमारे, रमेश पोखरियाल। अच्छा, मैं एक चीज़ और बता दूं आपको कि जो पहले एच आर डी डिपार्टमेंट होता था, ह्यूमन रिसोर्स डेवलपमेंट डिपार्टमेंट, अब ये डिपार्टमेंट नहीं है, ठीक है। नई शिक्षा नीति के अंतर अंतर्गत इसको हटा दिया गया है। अब क्या हो जाएगा, ये ये हो जाएगा शिक्षा नीति के अंतर्गत आएगा, यानी कि एजुकेशन मिनिस्ट्री के अंतर्गत आएगा, ठीक है। इसे अब हम शिक्षा मंत्रालय में कन्वर्ट कर देंगे, यानी कि नई शिक्षा नीति के अंतर्गत एचआरडी मिनिस्ट्री हटा करके एजुकेशन मिनिस्ट्री स्टार्ट हो जाएगी। परंतु उसके अध्यक्ष जो होंगे कौन होंगे, रमेश पोखरियाल ही रहेंगे अभी तक। आगे आते हैं, हमने ये पढ़ लिया, यानी कि फ्यूचर में एचआरडी मिनिस्ट्री ख़त्म होने वाली है, एजुकेशन मिनिस्ट्री यानी शिक्षा मंत्रालय कंटिन्यू रहेगा। चलिए आगे क्या है, हमने पढ़ा था पहली शिक्षा नीति कब आई थी, इससे पिछली वाली जो शिक्षा नीति है वो 1986 को हम फॉलो कर रहे थे, परंतु अभी तक तीन बार शिक्षा नीति आ चुकी है। पहली 1968, दूसरी 1986 और तीसरी जो आपकी 2020 आ चुकी है चौंतीस साल बाद। उसके बाद बात करें तो हम शिक्षा का अधिकार छियालीस एटी सिक्स संविधान संशोधन में 2002 में मिला था और इसको 21 ए के अंतर्गत जोड़ा गया है अधिकारों में, मौलिक अधिकारों के अंतर्गत। और उसके बाद निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा 2009 के नीति के अंतर्गत 1 अप्रैल 2020 से लागू कर दी गई है। कहाँ तक? एट्थ क्लास तक, ठीक है। उसके बाद आठवीं तक के विद्यार्थी निःशुल्क शिक्षा प्राप्त कर सकेंगे। चलिए नेक्स्ट, क्लास छः से व्यवसाय शिक्षा दी जाएगी और नई शिक्षा नीति बढ़ा करके कितनी कर दी गई है, सिक्स परसेंट। और नई शिक्षा नीति 2020 जो था ना, ये दिया किसने था? ये दिया था डॉक्टर के कस्तूरी रंगन ने दिया था। ये आपका 2017 में ही इनको वर्क दे दिया गया था, 2017 में ही इनको बोल दिया गया था कि नई शिक्षा नीति के लिए आप कार्य करिए, और इन्होंने कार्य करा और 2019 में इन्होंने क्या करा, दे दी थी बना करके नई नीति, परंतु उसको लागू करने में पूर्ण रूप से टाइम लगा और फिर उसको 2020 में 29 जुलाई को लागू कर दिया गया, ठीक है, मतलब अनाउंस कर दिया गया, लागू करने में तो अभी उसका टाइम लग जाएगा। तो फ्रेंड्स आपको आई होप ये समझ में आई होगी। अच्छा, अब मैं आपको बताता हूँ नई शिक्षा नीति जो है ये टीचरों के लिए क्या है, क्या टीचरों के लिए इससे कोई फ़ायदा है या टीचरों के लिए नुकसान है। नई शिक्षा नीति का विद्यार्थियों पे तो मैंने बता दिया, आप कमेंट करके बताएंगे कि ये विद्यार्थियों के लिए अच्छी है या फिर अच्छी नहीं है। परंतु अब हम बात करेंगे जो टीचर बनना चाहते हैं उनके लिए ये जो नई शिक्षा नीति आई है उनके लिए इस पे क्या असर पड़ेगा, ठीक है। तो ये भी जो है कुछ टीचरों के लिए बहुत ही अच्छी नीति है ये, और कुछ टीचरों के लिए बहुत ही ज़्यादा बेकार है। अब वो आप खुद क्लासीफाई करें, खुद देखें कि ये आपकी जो नीति आई है आपके लिए अच्छी है या आपके लिए नुकसानदायक। देखिए, जो टीचर बनना चाहते हैं, ठीक है, जो टीचिंग लाइन में जाना चाहते हैं, उनके लिए ये नीति कैसी है, मैं आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ इस प्रोसेस को। देखिए, जो टीचर बनना चाहते थे, शिक्षक बनना चाहते हैं, उनके लिए क्या है, अब जो इस पॉलिसी के अंतर्गत कुछ चेंजेस करे गए हैं। क्या चेंजेस करे गए हैं? अच्छा, इस चेंजेस के अंतर्गत सबसे पहले जो टीचर बनना चाहते हैं उन्हें क्या करना पड़ेगा, बीएड, ठीक है, और उसके बाद बीएड करने के बाद उनको टेट का एग्ज़ाम पास करना पड़ेगा, ठीक है, टेट का एग्ज़ाम पास करना पड़ेगा। टेट क्या है? टीचिंग एलिजिबिलिटी टेस्ट। ये एग्ज़ाम जो होता है आपको पता होगा सेंट्रल लेवल पे भी होता है और स्टेट लेवल पे होता है। या तो पहले क्या होता, आई I mean mean, अगर हम सेंट्रल लेवल की बात करते हैं तो सी टेट हो जाता है, और अगर हम स्टेट लेवल की बात करते हैं तो स्टेट के अकॉर्डिंग टेट हो जाता है, जैसा आपका यूपी टेट, ठीक है, और आपका एमपी टेट, ऐसे हर एक स्टेट का अपना अलग-अलग टीचिंग एलिजिबिलिटी टेस्ट होता है। पर पहले क्या होता था, सी टेट जो था ना वो हर एक राज्य में लागू नहीं होता था। वैसे बोला जाता है कि अगर आप सी टेट कर लेते हैं तो मोस्टली स्टेट में आप अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है, ये वैलिड होता है, बट हर एक स्टेट में नहीं होता था। पर नई शिक्षा नीति के अंतर्गत अगर आप सी टेट का एग्ज़ाम पास कर लेते हैं तो इंडिया के प्रत्येक राज्य में आप क्वालिफाई माने जाएंगे, ठीक है। तो अब आपको स्टेट टेट पास करने की ज़्यादा आवश्यकता नहीं है अगर आपने सेंट्रल टेट पास कर लिया है तो, ठीक है। पहला ये हो गया। आगे सेकंड, आपने क्या करा, सपोज चलो आपने सी टेट क्लियर कर दिया, इसके बाद क्या होगा, अब जब वैकेंसीज आएंगी उसमें आपको क्या होगा, आप एग्ज़ाम दे करके सिलेक्शन प्रोसेस में आएंगे। तो सिलेक्शन प्रोसेस में क्या होगा, सबसे पहले आपको जैसे पता है टीचिंग के लिए टीचिंग जो फील्ड होती है वो कितनी होती है, तीन होती है, ठीक है। आप तीन भी बोल सकते हो और कुछ लोग उसको चार बोलते हैं, परंतु तीन बोलना ज़्यादा बेटर होगा। वो तीन कौन सी होती है, देखिए, पहली पहली पीआरटी, ठीक है। पीआरटी जो होती है क्या होती है, प्राइमरी लेवल की होती है, फर्स्ट से लेकर के फिफ्थ क्लास तक के स्टूडेंट को इसमें पढ़ाया जाता है, ठीक है। इसके लिए क्या होगा, अब अगर कोई पीआरटी टीचर बनना चाहता है तो पहले उसको क्या करना पड़ेगा, बीएड करना पड़ेगा। बीएड करने के बाद उसको स्टेट लेवल का या सेंट्रल लेवल का टेट एग्ज़ाम पास करना पड़ेगा। उसके बाद उसको क्या करना पड़ेगा, अब जैसे कि आपको पता होगा नई शिक्षा नीति में एक इंटरव्यू सिस्टम आ चुका है, इंटरव्यू, ठीक है, इंटरव्यू आ गया है, पर पीआरटी में इंटरव्यू नहीं है। इंटरव्यू आपका पीआरटी में अभी नहीं दिया गया है, ठीक है। आपको मैं बताता हूँ क्या करना पड़ेगा। बीएड करना पड़ेगा। बीएड करने के बाद आपको क्या करना पड़ेगा, सी टेट या यूपी टेट या स्टेट टेट आपको पास करना पड़ेगा। उसके बाद फिर क्या होगा, आपका जॉब लग जाएगी पीआरटी के लिए। पर आप ये ना सोचें कि पीआरटी के लिए जॉब लगने से आप परमानेंट टीचर फिक्स हो गए हो, नहीं। आपका क्या होगा, 18 मंथ बाद, यानी कि लगभग डेढ़ साल बाद क्या होगा, आपका फिर टेस्ट होगा, ठीक है। वो आपका टीचिंग स्किल देखा जाएगा कि आप किस तरीके से पढ़ा रहे हैं, क्या बच्चों को पढ़ा पा रहे हैं या नहीं पढ़ा पा रहे हैं। आपका टेस्ट होगा और अगर आप उस टेस्ट में फ़ेल हो जाते हो तो फिर आपको गवर्नमेंट जॉब नहीं मिलेगी। वो समझ लीजिए 18 महीने का एक तरीके से आपका इंटर्नशिप चलेगी, ठीक है। तो आपका 18 मंथ बाद फिर आपका एग्ज़ाम हुआ करेगा और जब आप उसको अगर पास हो जाते हो उसमें भी, वो आपका पुराने बेस पे होगा कि आप टीचिंग स्किल किस तरीके से यूज़ कर रहे हो। अगर आप इसको क्वालिफाई कर जाते हो तो आपकी गवर्नमेंट जॉब चलती रहेगी, पर उसके बाद भी हर दो साल बाद, ढाई साल बाद आपका एक टेस्ट हुआ करेगा, ठीक है। ये क्यों होगा, ये कुछ ऐसे टीचर हैं जिन्होंने देश के अंदर धांधलीबाजी से आप समझते हो या तो करप्शन के थ्रू टीचिंग स्किल के अंतर्गत ना प्राप्त करते हुए भी, यानी कि टीचिंग स्किल ना होने के बावजूद भी वो लोग क्या करते हैं, टीचिंग में अपना प्रोफेशन बनाते हैं। उनकी गवर्नमेंट जॉब होती है, अच्छी खासी सैलरी होती है, परंतु उनको टीचिंग का बिल्कुल भी नाम मात्र का ज्ञान नहीं होता। उदाहरण के लिए मैं आपको दिखाता हूँ, आप ये दो मिनट की वीडियो देखिए।
सर संज्ञा का मतलब बताइए।
कितना अच्छा संज्ञा किसे कहते हैं वो तो बताइए आप। क्या? क्या बोलिए ना, क्या उधर क्या यहाँ बताइए ना आप, संज्ञा किसे कहते हैं? बताइए क्या किसे कहते हैं संज्ञा? बताइए ना भाई। ऐसे ऐसे पढ़ने से थोड़ी होता है। व्याकरण किसे कहते हैं? व्याकरण जानते हैं? सुने कि नहीं व्याकरण?
व्याकरण पढ़े भी हैं सर, जानते भी हैं, लेकिन सर हमको याद नहीं आता है जो।
किसे कहते हैं?
संज्ञा किसे कहते हैं? संज्ञा।
संज्ञा
व्याकरण ही नहीं जानती है तो संज्ञा क्या चलिए क्लोज कीजिए। दूसरा क ख ग घ जानती हैं? क ख ग घ जानती हैं? हिंदी हिंदी जो बच्चे को पढ़ाते हैं तो क ख ग घ से शुरू होता है।
नहीं जानते हैं सर, जानते हैं।
जानते हैं?
जी।
बताइए तो पढ़ के बताइए।
क ख ग घ सर। सर ये सब सब कुछ जानते थे, लेकिन सर इधर छोड़ दिए ना, तबीयत खराब हो गया था ना, ऑपरेशन भी हुआ है इधर, इसलिए पढ़ाई पढ़ाई सब छोड़ दिए, इसलिए थोड़ा सा मोट भी सूख जाता है, देखते हैं ना सर, तबीयत बहुत खराब था इधर। जी सर। तो लेकिन थोड़ा सा मन से हट रहा है, ये सब सब नाम संज्ञा, वर्तमान काल, भूतकाल, भविष्य काल सब कुछ याद था सर। थोड़ा सा मिस्टेक के लिए दो चार महीना हुआ ऑपरेशन हुआ, मतलब इसीलिए सर थोड़ा ये सबको दिमाग में नहीं आता है। और राज्यपाल सर रामनाथ कोविंद।
हाँ?
रामनाथ कोविंद।
कहाँ का राज्यपाल है? रामनाथ कोविंद कौन है? राज्यपाल है।
जी सर।
राष्ट्रपति कौन है?
राष्ट्रपति श्री प्रणब मुखर्जी। प्रणब मुखर्जी।
कब इससे स्कूल पढ़ में पढ़ा रही हैं?
हाँ, पाँच से सर, पाँच इक्कीस नौ दो हज़ार पाँच।
तो फ्रेंड्स आपने देखा, ये देखिए इस तरह के भी कुछ टीचर हैं भारत के अंदर जो देश की अर्थव्यवस्था में एक तरीके से धब्बा हैं। क्यों? क्योंकि ये जो स्टूडेंट हैं, जो देश का भविष्य बनने वाले हैं, उनको क्या पढ़ाएँगे? जैसा आपने देखा उनसे संज्ञा की मतलब पूछा गया, जो कि एक गवर्नमेंट टीचर हैं, तो वो संज्ञा की full form I mean definition नहीं बता पा रहे हैं। ठीक है, दूसरे टीचर ने आपने देखा जो महिला टीचर थी, ये बिहार की थी। ये वीडियो कहाँ की थी? बिहार की थी, कटिहार की, कटिहार ज़िले की। तो वहाँ पे देखिए आप, अब टीचर को इतनी बेसिक नॉलेज नहीं पता कि देश के राष्ट्रपति कौन है या उनके स्टेट के राज्यपाल कौन हैं। तो ऐसी छोटी-छोटी चीज़ें जिन्हें नहीं पता, वो सोचो देश का भविष्य को तैयार कर रहे हैं। तो आप सोचिए ऐसे टीचरों को क्या पचास हज़ार, साठ हज़ार या अस्सी अस्सी हज़ार जो सैलरी ले रहे हैं, वो किस बात की ले रहे हैं? क्या वो बच्चों का भविष्य बना रहे हैं? नहीं ना। तो अब आप खुद सोचिए कि ऐसे टीचरों को जो आप जैसे कुछ समझदार टीचर जो बनना चाहते हैं, परंतु क्या होता है ऐसे लोगों के करप्शन की होने की वजह से आप लोगों को ऑप्शन नहीं मिल पाता कुछ, यानी कि आप लोग पीछे रह जाते हैं। ठीक है, क्योंकि ये लोग पैसे भर के या फिर नेताओं के सपोर्ट की वजह से या कुछ ऐसा अपना सोर्स लगा करके ये लोग एडमिशन ले लेते हैं। उसके बाद फिर टीचिंग प्रोफेशन में इस तरीके से काम करते हैं, ना तो बच्चों का भविष्य बना पाते हैं, बस ये अपना ही भविष्य बना लेते हैं।
तो ऐसे टीचरों का जाँच पड़ताल करने के लिए कि क्या सच में टीचर पढ़ाने लायक है, हैं, या फिर वो टीचर क्या है कि एक बार बन गए तो जैसे आपको पता होगा, अब ऐसे लोगों को कौन देखने वाला होता है। वो तो चलो मीडिया चली गई, किसी वजह से पता कर लिया, वरना तो पता ही नहीं लगता। अब आपने देखा है दो हज़ार इक्कीस नवंबर दो हज़ार नौ पाँच से पढ़ा रही हैं, अगर दो हज़ार पाँच से पढ़ा रही हैं, बीस में पंद्रह साल हो गए, हर महीने इनकी पचास साठ हज़ार रुपये सैलरी आ रही है। किस वजह से मिल रही है इनको? इन क्या कर रहे हैं? टीचर तो लग नहीं रहे हैं, क्योंकि ये टीचर वाला वर्क तो कर नहीं रहे हैं। स्कूल में जो बच्चों को डेवलप किया जाता है, उनका ब्रेन, उनको नॉलेज दी जाती है, वो नॉलेज नहीं दे रहे हैं। तो इसकी वजह से क्या हो पा रहा है, जो एक्चुअल में टीचर लायक हैं, जिनके अंदर स्किल है, वो बेचारे रह जाते हैं, और जिनके अंदर स्किल नहीं है टीचिंग का, वो सिर्फ सपोर्ट की वजह से, नेतागिरी की वजह से, करप्शन की वजह से आगे बढ़ जाते हैं। तो इसी चीज़ को ख़त्म करने के लिए नई शिक्षा नीति के अंतर्गत ये सिस्टम लाया गया है, जो मैंने आपको बताया कि क्या होगा। आप सी टेट या स्टेट लेवल का टेट एग्ज़ाम पास करने के बाद क्या होगा, 18 महीने के अंदर मंथ में आपका टेस्ट हुआ करेगा। उस टेस्ट में आप पास हो जाते हो, क्योंकि अगर आप एक्चुअल में टीचर बनना चाहते हैं, आपके पास नॉलेज है, स्किल है, तो फिर आप ये टेस्ट आसानी से पास भी कर लेंगे, क्योंकि इतना हार्ड टेस्ट नहीं होगा, ये वैसा ही टेस्ट होगा जो टीचर पास कर सके, ठीक है। और फिर आप एक्चुअल में साबित हो जाएगा कि आप अच्छे टीचर हैं और देश के जो बच्चे हैं उनका भविष्य आप सुधार रहे हैं। ओके फ्रेंड्स, तो ये था। चलिए मैं बताता हूँ, जैसे कि मैंने अभी आपको बताया था पीआरटी लेवल के लिए, पीआरटी लेवल के लिए अब ये सिस्टम लागू कर दिया गया है कि इंटरव्यू तो नहीं है, पर सबका एक टेस्ट होगा और एक प्रेजेंट टेस्ट होगा। प्रेजेंट टेस्ट मतलब जैसे कि आप जब जिस दिन अपॉइंट हो जाएँगे टीचर के लिए, कि आपको सपोज़ कि आज के दिन अपॉइंट कर दिया गया, ठीक है, अब आप अपॉइंट हो गए हैं टीचर के लिए, तो जब आप क्लास में जाएँगे पढ़ाएँगे तो वहाँ पे आपकी एक लाइव क्लास देखी जाएगी। किसके द्वारा? अधिकारियों के द्वारा, जो ये स्कैनिंग कर सके, जांच कर सके कि आप पढ़ाने लायक हैं, आपका बॉडी लैंग्वेज क्या है, आपका वहाँ पोस्चर क्या है, आपका वहाँ पे बच्चों के प्रति बिहेव कैसा है, टॉकिंग स्टाइल कैसा है। तो ये सब चीज़ों को भी देख करके क्या करा जाएगा, क्वालिफाई किया जाएगा आपको कि हाँ आप टीचर बनने लायक हैं, ठीक है। तो अब आप सोचिए कि ये आपके लिए बेनिफिट है या आपके लिए भी नुकसानदायक है, क्योंकि मेरे हिसाब से मुझे लगता है जो टीचर असलियत में बनना चाहते हैं, जिनके अंदर स्किल है, नॉलेज है, जो हार्डवर्क करके पूरे प्रोसेस के थ्रू आए हैं, उनके लिए बहुत अच्छा मौका है, क्योंकि जो करप्शन के थ्रू टीचर बन जाते थे, अब वैसे लोग टीचर नहीं बन पाएंगे, ठीक है। उनके लिए तो बेकार है, पर जो स्किल वाले हैं, जो मेहनत कर रहे हैं, उनके लिए बहुत अच्छा मौका रहेगा, ठीक है। अब मैं बात करता हूँ, चलिए ये हो गया आपका अब हम बात करते हैं कि इनके लिए जेआरटी के लिए। जो जेआरटी टीचर होते हैं, ठीक है, ये होते हैं सिक्स से लेकर के एट तक। इनका क्या प्रोसेस होगा, इनके लिए भी क्या करना पड़ेगा, पहले सी बी एड हो गया, फिर सी टेट हो गया, बी एड सी टेट, उसके बाद फिर क्या होगा इनका, इनका इंटरव्यू होगा, ठीक है। इंटरव्यू के बाद इनका एक लाइव क्लास टेस्ट होगा। लाइव क्लास टेस्ट का मतलब होता है जब आप वहाँ पे टीचिंग करेंगे तो वहाँ पे कुछ अधिकारी होंगे, वो आपका देखेंगे, एक टेस्ट लेंगे कि आप सही से पढ़ा पा रहे हैं, बच्चों को किस तरीके से कंट्रोल कर रहे हैं, ठीक है। जैसे मैंने बताया बॉडी लैंग्वेज, पोस्चर वगैरह, ये सब चीज़ें आपकी देखी जाएंगी, ठीक है। ये जेआरटी के लिए होगा। और अगर हम बात करें, दो हो गए पीआरटी, जेआरटी, तीसरा होता है टीजीटी, और इसी के अंतर्गत पीजीटी भी होता है, दोनों को अलग नहीं बोल सकते हम। ये क्या होता है, नाइन्थ से टेंथ तक होता है और ये इलेवेंथ से ट्वेल्थ तक होता है। ओके, टीजीटी टीचर जो होते हैं वो क्या होते हैं, नाइन्थ से टेंथ तक पढ़ाते हैं, और जो पीजीटी टीचर होते हैं वो इलेवेंथ से ट्वेल्थ तक पढ़ाते हैं। इनका प्रोसेस भी यही होगा। क्या होगा, आप मास्टर होना चाहिए, आप मास्टर के बाद बीएड करेंगे, उसके बाद फिर क्या होगा आपका, सपोज आपने बीएड करा, फिर आपने टेट या सी टेट पास करा, ठीक है, स्टेट लेवल का या सेंट्रल लेवल का, उसके बाद फिर आपका क्या होगा, इंटरव्यू होगा, उसके बाद फिर आपका लाइव क्लास टेस्ट होगा, और 18 महीने बाद फिर आपका देखा जाएगा कि आप एक्चुअल में पढ़ाने लायक हैं या फिर आप करप्शन के थ्रू तो एंटर नहीं हुए हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये पूरा सिस्टम था, ये पूरा फॉर्मेट था कि नई शिक्षा नीति के अंतर्गत जो टीचर बनना चाहते हैं, टीचिंग में अपना प्रोफेशन बनाना चाहते हैं, तो उनके लिए कैसी कैसी नीतियाँ आई हैं। I hope आपको क्लियर हुआ होगा सब कुछ, डाउट जो भी थे आपके दूर हो गए होंगे, ठीक है। और अगर एक और चीज़ मैं आपको बता दूं कि जो पहले होता था, सपोज़ आप यूपी के टीचर बन गए हैं, ठीक है, उसके बाद क्या होता था, आप क्या करते थे, कुछ सालों बाद वापस अपने जो आपका जोन होता था, जो आपका लोकेशन होती थी, एरिया होता था, आप उस एरिया में ट्रांसफ़र करवा लेते थे। परंतु अब ऐसा सिस्टम नहीं है। आप एक बार जिस स्टेट के, ठीक है, या जिस जोन के आप टीचर बन गए तो आपको वहाँ से ट्रांसफ़र नहीं मिलेगा। कब तक नहीं मिलेगा? जब तक आपका प्रमोशन नहीं हो जाता। जब आपका प्रमोशन होगा तब उस स्थिति में आपका ट्रांसफ़र हो सकता है, अदरवाइज़ प्रमोशन से पहले आपका ट्रांसफ़र नहीं होगा।
ओके फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स देखिए, आपको एक और बता दूं, जो स्टूडेंट हैं अभी या बीएड कर रहे हैं और टीचर बनना चाहते हैं, उनके लिए बहुत ही अच्छा मौका है कि आने वाले टाइम में इट मीन 2021 और 22 के बीच में टीचरों के लिए बहुत सारी वैकेंसीज आने वाली हैं, ठीक है। और लगभग जो नई शिक्षा नीति है उसके अंतर्गत एक से डेढ़ लाख टीचर की आवश्यकता पड़ेगी, ठीक है फ्रेंड्स। दोबारा बता रहा हूँ, एक से लेकर के डेढ़ लाख तक टीचरों की आवश्यकता पड़ेगी। और इसका रीज़न क्या है, किस सोर्स के थ्रू मैं कह रहा हूँ कि देखिए, आपको जैसे कि पता होगा नई शिक्षा नीति में ये भी बोला गया है कि एक टीचर को, यानी कि एक टीचर मैक्सिमम 25 से 30 स्टूडेंट्स को हैंडल करेगा, ठीक है। इसका मतलब क्या है, एक क्लास के अंदर मैक्सिमम 25 से 30 स्टूडेंट हो सकते हैं, इससे ज़्यादा नहीं हो सकते हैं। और आपको पता होगा वर्तमान समय में एक एक सेक्शन के अंदर, एक एक सेक्शन में 100 स्टूडेंट तक होते हैं, ठीक है। 100 स्टूडेंट आप और इनके सेक्शन देखोगे, section F G L L तक चले जाते हैं, एम एन तक चले जाते हैं कई गवर्नमेंट स्कूल में, ठीक है। तो देखिए, जहाँ ये 100 बच्चों को 100 स्टूडेंट का एक सेक्शन था, अब देखिए यहाँ पर जो एक टीचर की आवश्यकता पड़ती थी, अब क्या होगी, 100 टीचर कितने, आई मीन 100 स्टूडेंट को कितने टीचर हैंडल करेंगे, 25-25 के 4 सेट तैयार हो रहे हैं, ठीक है। इसका मतलब 4 टीचरों की आवश्यकता पड़ेगी। तो इसीलिए आने वाले टाइम में टीचरों की आवश्यकता बहुत ज़्यादा होगी। जो भी स्टूडेंट्स बीएड कर रहे हैं या जो बीएड फाइनल ईयर में हैं, उनके लिए तो बहुत ही अच्छा मौका है। समझ लो आप लकी हो कि शिक्षा नीति जो थी नई अभी आ गई शिक्षा मंत्रालय द्वारा, क्योंकि अब एचआरडी डिपार्टमेंट आपका शिक्षा मंत्रालय के अंतर्गत आ गया है, तो इसीलिए ठीक है, ये जो स्टूडेंट बीएड के हैं उनके लिए बहुत ही अच्छा मौका है। आप तैयारी रखिए अपना, सीटेट वगैरह का एग्ज़ाम क्लियर कर लीजिएगा, क्योंकि आप उसको क्रैक कर लेंगे, जैसे ही वैकेंसी आए आप उसको भर लें, ठीक है। चलिए ओके फ्रेंड्स, आई होप आपको ये वीडियो पसंद आई होगी और आशा करता हूँ कि आप वीडियो को लाइक करेंगे, शेयर करेंगे एंड सब्सक्राइब करेंगे। ओके फ्रेंड्स, मिलेंगे फिर अगली वीडियो में, अभी के लिए इतना ही।